ओम शांति। आज 8 मार्च 2022 है। आज के Slogan में विशेष रूप से सरल स्वभाव क्या है इस पर स्पष्ट रूप से बताया है। तो आइए सुनते हैं आज का Slogan. अपने स्वभाव को सरल बना दो तो समय व्यर्थ नहीं जाएगा। सरलता एक गुण है, लेकिन गुण से बढ़कर सरलता एक शक्ति भी है, क्योंकि सरल स्वभाव व्यक्ति के अंदर कई शक्तियां समाई हुई हैं, जैसे स्नेह की शक्ति, सहयोग की शक्ति, सच्चाई की शक्ति, समाने की शक्ति और समेटने की शक्ति। सरल स्वभाव व्यक्ति सबके व्यवहार में, संबंध में आते हुए सबके स्नेही सहजता से बन जाते हैं और उस रूहानी स्नेह के कारण से वे आत्मा हरेक लोगों की गुण को, विशेषता को देखते हैं, अवगुणों को समा लेते हैं। इसलिए उनके अंदर स्नेह की शक्ति भी है और समाने की भी शक्ति अंदर में भरपूर होते हैं। दूसरी बात, जो सरल स्वभाव वाली आत्मा होते हैं वे स्नेह की शक्ति तो है ही है, लेकिन उसके आधार से वे दूसरों के सहज भाव से सहयोगी बन जाते हैं और दूसरों से भी सहज भाव से सहयोग प्राप्त कर लेते हैं। अर्थात उनके अंदर सहयोग की भी शक्ति समाई हुई है। और सच्चाई का आधार लेने के कारण से हरेक की सच्चाई को देखते हैं, व्यर्थ रूपी जो विस्तार है उसको नहीं देखते। इसीलिए विस्तार को समेटने की उनके अंदर शक्ति समाई हुई है। तो ये सारी ही शक्ति जब अंदर आत्मा के अंदर समाई हुई हो तो आत्मा अधिकारी बन जाते हैं। जो आत्मा अधिकारी होती है उसकी सर्व खजाने, जो शक्तियाँ हैं, जो एनर्जी है, वो कभी भी वेस्ट नहीं जाते। अर्थात संकल्प के खजाने, वाणी के खजाने, कर्म के खजाने, संबंध संपर्क के खजाने, समय के खजाने कभी भी व्यर्थ नहीं जाते, क्योंकि वे स्वयं अधिकारी हैं। जो अधीन होते हैं उनकी ये निशानी होती है कि उनकी सारी शक्तियाँ, सारी एनर्जी, सारे खजाने व्यर्थ चले जाते हैं। इसीलिए जब हम सरलता को शक्ति रूप से और गुण रूप से अपने अंदर धारण करते हैं तो अपने अंदर की सारी शक्तियाँ, सारे खजाने सफल हो जाते हैं, कभी भी व्यर्थ नहीं जाते। तो आइए आज सारा दिन अपने सरलता के गुण को तराशे, उसको फिर से अपने अंदर नए प्रकार से शक्ति के रूप में धारण करें। ओम शांति।